अगर किसी के पीट में कोई समश्या हो गैस बनती हो अपच होता हो बधचमी होती हो या छोटी बच्चों के पीट में क्रीमी हो जाती है जिसके वज़ा से भी दर्द रहता है तो चाहे छोटा बच्चा हो या बड़ा हो कोई भी हो जिन्हें पेट की समश्या हो या बच्चेदानी या गर्भासय उदर से संबंदित कोई भी परिशानी हो महासिव रत्र के दिन संकर जी पर एक बैर चड़ाएं और बैर चड़ाने के बाद महास मंतर का जाप करें और उसके बाद उस संकर जी पर चड़ा हुआ जो बैर आपने चड़ाया है उसको आप खा जाएं उससे आपके पीट की जो भी समिश्या है वह आधे घंटे के अंदर बिलकुल खत्म हो जाएगी अगर डॉक्टर ने ऑपरेशन के लिए भी कहा है पीट की समिश्या के लिए के लिए भी कहा है तो वह भी कराने के आवेश्यक्ता नहीं पड़ेगी और आधे घंटे के अंदर पेट की सारी समझाएं ठीक हो जाएंगे लेकिन यह उपाई केवल महाशिवरत रात्री के दिन ही आपको करना है तो महाशिवरत को पूरे दिन में कभी भी आप यह जोते हैं सही उपाई और सही समय पर करने की विधी